तो हाई एवरिवन आज के इस वीडियो में भम बात करने वाले हैं टर्मक्स और लिनक्स के बारे में एंड ये भी देखेंगे कि दोनों में करेंड डिप्रेंस है एंड किस तरह से दोनों का यूज करना सही रहेगा तो हे गाईज महीं एलेक्स एंड आप देखें लोग टेक तो तर्मक्स का यूज मैनली लिए ओर प्रोग्रामिंग के लिए किया जाता है अगर हम बात करें Linux की तो यह एक emotional operating system है जो कि आपको यूज तो जिसका जूज मैनली केम्ट्र में किया जाता है। हैं किया जाता हैं अब हमां किसी भी प्रोग्रामिंग या वैट का यूज कर सकते हैं और अपने कोड को एक्जिक्ट्ट कर सकते हैं Linux के अदर बहुत सारे इंट्टल भी मिल जाते हैं आपको जैसे कि vim नैनो, कर्ल, डबलू गेट और भी बहुत है अब हम बात करते हैं कि दोनों में क्या डिप्रेंस है तो सबसे बड़ा डिप्रेंस यह है कि Linux एक पूरा का पूरा आपरेटिंग सिस्टम यह है जबकि Termux एक एप है जबकि Linux के अंदर आप फुल एक्सेस ले सकते हो OS का मतलब यह है कि Linux के अंदर हम किसी भी फाइल या फोल्डर को मोडिफाइग कर सकते है जबकि Termux के अंदर सिरफ हम हम डायरेक्टरी में ही वर्क करते है जैसे कि आपको पता भी है तो अब सवाल यह है कि किस तरह से दोनों का यूज करना सही रहेगा अगर आप अपने फॉन में हैकिंग सिखना चाहते हो या फिर आप साइबर सिक्यूरिटी में अपना करियर बरना चाहते हो अब या आप स्टार्ट करना चाहते हो तो फिर आपके लिए टर्मक्स बेस्ट उप्शन रहेगा क्योंकि यह इजी टू यूज है एंड आप इसको कई भी लेके जा सकते हो यह आपके पैकेट में फिट हो सकता है एंड अगर हम बात करें कि अगर आप पेंटेस्टिंग करना चाहते हो या फिर हाई लेबल हैकेंग करना चाहते हो खुद का सरवर बराना चाहते हो यापर किसी प्रोग्रामिंग लेक्वें जिसका यूज करना चाहते हो इसमें एंड लिनक्स बेस्ट उप्शन रहेगा इसमें तो गाइज यह थे टर्मक्स और लिनक्स के बारे में कुछ इंपोर्टेंट बात हैं तो हमने देखा कि दोनों में क्या डिप्रेंस है और किस तरह से दोनों का यूज करना सही रहेगा मुझे उमीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो लाइक कर दीजे नाइट आप डिसलाइक करके भी जा सकते हो तो चले काईज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नाइट ओपे के साथ तब तक चले टेक केर